हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। सुनंदनी कार्यक्रम के तहत आपका जो रजिस्ट्रेशन हुआ था, उस रजिस्ट्रेशन के तहत आप लोग अवगत हैं। उसमें जो प्रथम फेज में रजिस्ट्रेशन हुआ था, उन तीस हजार तीस हजार सेविकाओं सहायिकाओं को अब परीक्षा निर्धारित कर दी जाएगी जनवरी 2024 में। जी हाँ, उसका शेड्यूल जारी कर दिया गया है और कहा गया है कि जनवरी 2024 में तीस हजार सेविकाओं सहायिकाओं को सर्टिफिकेट और डिप्लोमा कोर्स के तहत जिनका भी रजिस्ट्रेशन किया गया था उनका अब एग्जाम लिया जाए। और ये पत्र जो जारी किया गया है ICDS निदेशालय द्वारा जारी किया गया है, अड़सठ सोलह चौदह दिसंबर को ही जारी कर दिया गया। नोडल पदाधिकारी एनएनएम ICDS निदेशालय, सभी जिला प्रोग्राम पदाधिकारी और सभी बाल विकास परियोजना पदाधिकारी को जारी किया गया है। तो इस पत्र के तहत आपको भी अवगत कराया गया है कि बिहार विद्यालय, बिहार मुक्त विद्यालय शिक्षण एवं परीक्षा बोर्ड का पत्रांक बी boss दिनांक 27 नवंबर 2023 के तहत आप लोगों का परीक्षा आयोजित करने के लिए सूचित किया गया है। निर्देशानुसार उपयुक्त प्रासंगिक के विषय के संबंध में, यानी जो प्रसंग दिया गया है इस प्रसंग के का ही विषय ये है कि तीस हजार सेविकाओं सहायिका को प्रशिक्षण आयोजित किया जाए। और बी boss बिहार मुक्त विद्यालय शिक्षण एवं परीक्षा बोर्ड अंतर्गत सुनंदनी कार्यक्रम के तहत ECCE certificate एवं डिप्लोमा कोर्स में नामांकित तीस हजार सेविका सहायिकाओं को निम्न तालिका के अनुसार परीक्षा लिया जाना है। यानी तीस हजार सेविका सहायिका जिनका भी रजिस्ट्रेशन हो चुका है, आप चाहें तो अपने कार्यालय जाके पता कर सकती हैं, इसका आपको शेड्यूल मिल जाएगा कि किनका किनका एग्जाम होने वाला है। ये एक राहत भरी बात है कि कुल दो लाख पंद्रह हजार सेविका सहायिका हैं, जिसमें मात्र और मात्र तीस हजार सेविकाओं को ही इस परीक्षा में शामिल किया जाएगा। यानी तीस हजार अगर सेविकाओं को शामिल किया जाए तो एक लाख पचासी हजार सेविका सहायिका को अभी भी मौका है कि वो पढ़ ले। और मैं कोशिश करूंगा कि आपको अब अगले दिन से हर कोर्स का जो भी आपका बुक आया है उस बुक का एक अध्ययन, एक अध्याय लेकर के आए और उसका अध्ययन किया जाए। कोशिश करूंगा कि आपके परीक्षा के ज़रूरत जितनी होगी उतना तैयारी करा दें। और ये कोर्स जो आपको सर्टिफिकेट कोर्स है उसका जो एग्ज़ाम निर्धारित किया गया है वो 18 जनवरी 2024 को सैद्धांतिक है और 19 जनवरी 2024 को प्रायोगिक है। यानी आपको 18 जनवरी को लिखित देना होगा और 19 जनवरी को प्रायोगिक परीक्षा प्रैक्टिकल देनी होगी। ठीक है, वैसे ही जो सेविका सहायिका नॉन मैट्रिक थी उनको डिप्लोमा में रजिस्ट्रेशन किया गया था। जो जो डिप्लोमा के धारी हैं उनके लिए 22 जनवरी को सैद्धांतिक परीक्षा होगी और 23 जनवरी को प्रायोगिक परीक्षा होगी। तो सुनंदनी कार्यक्रम के तहत ये परीक्षा निर्धारित की गई है और आईसीडीएस के तहत आप aanganwadi sevika कार्यरत हैं तो आपका नामांकन ऑलरेडी पहले हो चुका है, तो आप चाहें तो विभाग अपने कार्यालय में जाकर के इसकी सूचना प्राप्त कर सकती हैं। हो सकता है कि आपको इसकी सूचना मिल भी गई होगी, लेकिन हम लोग इसमें आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि हम लोग को कौन-कौन से कोर्स करने हैं। तो फिलहाल आगे बढ़ते हैं, इसका इंक्लोजर जो दिया गया है उस इंक्लोजर में क्या है वो भी देख लेते हैं। इसका इंक्लोजर यही है, देखिए बिहार मुक्त विद्यालयी शिक्षण एवं परीक्षा बोर्ड के तहत ये 670 पत्र जारी किया गया था 27 नवंबर को और निदेशक आईसीडीएस को भेजा गया था sunandani कार्यक्रम के तहत 30,000। यानी वही बात है, परीक्षा संचालन की पूरी प्रक्रिया के संबंध में विचार विमर्श करने हेतु दिनांक 30 नवंबर 2023 को 3 बजे अपराह्न एक बैठक आयोजित की गई थी ताकि परीक्षा से संबंधित सभी आवश्यक बिंदुओं पर विचार विमर्श किया जा सके। यानी आपका परीक्षा कैसे होगा, इन सब का एक रूपरेखा तैयार कर लिया गया है। ज़रूरत है आपको अब आपको जो भी कोर्स करने के लिए एक बुक मिली है उस बुक को पढ़ने का, तो हम कोशिश करेंगे कि कल से आपका बुक भी स्टार्ट कर दें और आपके बुक का जो भी सारांश है उसको पढ़ा जाए, समझा जाए और उसको हल किया जाए। उम्मीद है कि आपको इस वीडियो से लाभ मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, चैनल पर पहली बार वीडियो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगले नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।